अपनी क्लास देखें स्टूडेंट हम अपनी क्लास में पढ़ रहे थे एरर का टॉपिक और एरर के ओपर बहुत सारे कोशन्स मैं आपको करा चुका हूँ डेरिवेशन भी मैं आपको करा चुका हूँ बहुत सारी प्राबलम्स भी मैं आपको करा चुका हूँ आज है हमारे पास में DPP, Daily Practice Problems on Errors यानी Errors के ओपर जो कोशन्स हमसे एक्जाम में पूछे जाते हैं लाइक नीट एक्जाम, JEE एक्जाम और स्कूल एक्जाम वो कोशन्स किस तरीकी के आते हैं उनकी लेंग्वेज किस तरीकी की रहती हैं और कैसे हम उन कोशन्स को सॉल्व करेंगे आज की क्लास में हम लोग ये जानेंगे बिटा देखो वैसे तो almost error का जो topic है वो हम लोगों ने पढ़ लिया है कुछ छोटे-छोटे point इसके अंदर बचे हुए हैं वो questions की practice के साथ-साथ मैं आप लोगों को बिटा करा कर चलूँगा हम questions की practice भी करते रहेंगे और हम उन छोटे-छोटे points को भी पढ़ते रहेंगे ठीक है तो error इस तरीके से आप लोगों का बहुत अच्छा हो जाएगा और कोई problem आप लोगों को नहीं होगी ये error JEE exam के point of view से बहुत important है क्योंकि ये देखा गया है कि हर साल 2-3 question JEE advance की बात कर रहा हूँ विटा मैं JEE advance का जो exam होता है कम से कम 2-3 question हर साल यहां से पूछे जाते हैं तो इसी लिए ये topic हमारे पास में बहुत ज़्यादा important है JEE के point of view से तो आईए बिना किसी देरीके करते हैं अपनी class start तो बिटा आज की class में है हमारे पास में daily practice problem daily practice problem on measurement यानि error questions आपके सामने हैं इन में से बहुत सारी problem ऐसी है जो already मैं आप लोगों को solve करा चुका हूँ कुछ नई problem भी आपको यहां पर मिलेगी मैं एक छूटी सी बात clear कर देना चाहता हूँ बेटा कि जब मैं questions आपको solve कराना start करूँगा तो बहुत सारी जंगा नई-ने formula आपके सामने आएंगे तो मैं चाहूँगा कि आप formula पर ज़्यादा धियान मत दे क्योंकि formula तो automatically आपको वैसे भी याद हो जाएंगे जैसे जैसे आप physics पढ़ते जाओगे वैसे वैसे formula आपके सामने आते जाएंगे आते जाएंगे आते जाएंगे तो formula आटोमेटिकली आपको याद होते जाएंगे तो formula की कोई बहुत ज़्यादा tension आप लोग ना ले formula तो आपके clear हो ही जाने है आपको सिर्फ ध्यान देना है कि उस error की problem को हम solve कैसे कर रहे है उस error के concept को उस error के question को हम बना कैसे रहे है इस चीज़ पर आप लोगों को ध्यान देना है बिटा आईए start करते हैं देखिए number one हमारे पास में है ये number one problem जो है हमारे पास में वो ये है बिटा number one question हमारे पास में ये है a wire has a mass पेटा mass हमें दिया गया है इतना radius हमें दी गई है इतनी और length हमें दी गई है इतनी हमें बताना है the maximum percentage error in the measurement of its density is देखो दिया गया क्या है हम लोगों को हमें mass दिया है हमें radius दी है हमें लंबाई दी है लेकिन error हमसे कहाँ में पूछी है error हमसे पूछी है density में अब कैसे हम बताएंगे density में error ये है बहुत जरूरी बात सबसे पहले मैं निकालता हूँ बिटा mass के अंदर percentage error delta m percent सबसे पहले हम mass के अंदर percentage error निकालते हैं कैसे निकालेंगे mass के अंदर percentage error ये जो पीछे वाली value है इसे रखेंगे उपर 0.003 main value को रखेंगे नीचे multiply करेंगे 100 से answer आएगा 1% इसे solve करके जो answer हमारे पास में बनेगा वो बनेगा हमारे पास में 1% यानि mass के अंदर जो percentage error आएगी वो 1% आएगी इसके बाद हम लोग आते हैं बिटा radius पर percentage error कैसे ये दी गई है हमें radius given radius जो हमें given दी गई है वो ये दी गई है अब इस value से हम radius की percentage error कैसे बना सकते हैं error वाली value कितनी है हमारे पास में error वाली value है 0.005 divided by 0.5 multiply by 100 and the answer is 1% radius के अंदर भी percentage error हमारी आगई 1% mass के अंदर percentage error 1% radius के अंदर भी percentage error है हमारी 1% अभी बचा हुआ है हमारे पास में length अब हम निकालते हैं length के अंदर percentage error जब length के अंदर percentage error निकालेंगे देखो length की value है 0.06 main value है 6 multiply by 100 फिर वो ही answer यहां भी आया बिटा हमारे पास में 1% यानि mass की percentage error 1% है radius की percentage error वो भी 1% है लंबाई की percentage error वो भी 1% है लेकिन इन तीनों में से तो हमें कोई भी नहीं चाहिए था हमें चाहिए density के अंदर कितनी percentage error होगी तो बिटा अगर आप लोग नहीं जानते हैं तो आप लोग आगे से याद रखें density का formula होता है mass upon volume density का जो formula हमारे पास में होता है वो यह है density is equal to mass upon volume अब आप आगे देखें volume को मैं क्या लिख सकता हूँ volume को मैं क्या लिख सकता हूँ बिटा wire की बात हो रही है wire की और wire की shape ऐसी होती है जैसे की cylinder wire जो होता है ना आपके पास में यह cylinder की shape का होता है अब बिलकु recently आप लोग 10th class पढ़के आये हो और cylinder के volume का formula सभी लोगों को पता होगा cylinder के volume का formula होता है पाई R square L यह cylinder के volume का formula होता है पाई R square L तो density का formula बन गया हमारे पास में यह अब आप इस density को percentage error में convert करिए density को percentage error में convert करिए कैसे आप convert करोगे d की power 1 है और percentage error निकालने के लिए जिसकी percentage error निकालनी है उसकी power होनी भी वनी चाहिए और है भी वन ही चलो formula apply कर देते हैं तो D को हम लिखेंगे delta D percentage is equal to M की power 1 है M को हम लिखेंगे delta M percentage plus R की power 2 है हम इसे लिखेंगे 2 into delta R percentage plus L को हम लिखेंगे delta L percentage ये हमने लिख दिया मास को हमने लिख दिया delta M percentage R square को हमने लिख दिया 2 into delta R percentage और L को हमने लिख दिया delta L percentage अब आप देखें क्या value निकल कर आएगे मास की value निकल कर आएगी 1, R की value निकल कर आएगी 1, Length की value निकल कर आएगी 1 कुल मिलाकर final answer आएगा हमारे पास में 4%, this is the percentage error in density so correct answer is 4, यानि last option हमारा correct होगा पीटा, ऐसे हम problem बनाने वाले हैं अच्छा question है, उमीद है कि आप लोगों को समझ आई हो बात, करिए जल्दी से no down, फिर हम लोग आगे बात करेंगे अब इस में से बहुत सारे question ना, वेटा मैं आप लोगों को already करा चुका हूँ अब जो question मैं आपको करा चुका हूँ, उनमें दुबारा से समय खराब करना, time waste करना मेरे हिसाब से अच्छा नहीं होगा तो जो question हम कर चुके हैं, उन्हें आप लोग अपने आपसे एक बार try करें question number 2 जो है, divide वाला, significant figure में, मैंने divide करना आप लोगों को सिखाया था मैं already करा चुका हूँ, यह आप लोगों का homework है, question number 2 आप लोग अपने आपसे solve करें और देखें कि चारो option में से कौन सा option आपका निकल कर आएगा अब आते हैं बेटा हम लोग question number 3 में problem number 3 देखें हम लोगों को क्या दे रखी है problem number 3 में यहाँ, problem number 3 यह है A, B, C और D, A के अंदर percentage error है, 1%, फिर 3%, फिर 2%, फिर 2% देखो बेटा, problem number 3 आप देखो कि हमें given क्या दिया है यह है problem number 3 हमारे पास में हमें बताना है कि capital A के अंदर कितनी percentage error होगी find the percentage error in capital A यह मैं कितनी बार आप लोगों से कह चुका हूँ कि ऐसा question बहुत important है और इसकी practice करें आप जितनी ज़्यादा कर सकते है capital A के अंदर percentage error आपको निकालनी है और capital A की power आपको दे रखी है 1 capital A में आपको percentage error निकालनी है और capital A की power आपको दे रखी है 1 so capital A को हम यहां लिखेंगे बिटा delta A percentage is equal to small A की power 2 है हम लिखेंगे 2 into delta A percentage plus 3 into delta B percentage plus C की power 1 है delta C percentage और D की power है 1 by 2 1 by 2 delta D percentage यह result हमारे सामने निकल कर आएगा A की power 2 2 into delta A percentage B to the power 3 3 into delta B percentage C to the power 1 delta C percentage और D की under root D का मतलब होता है D की power 1 by 2 यहनी 1 by 2 delta D percentage अब given देखें हमें क्या दे रखा है हमें given दिया है कि जो delta A percentage है इसकी value है 1% जो delta B percentage है इसकी value है 3% यह तो delta B आपको दिख रहा है ना बेटा इसकी value हमें 3 दे रखी है delta C की value हमें दे रखी है 2% half और delta D की value हमें दे रखी है 2% अब जब इसे हम solve करेंगे तो क्या answer आएगा 2 प्लस 9 प्लस 2 प्लस 1 तो बिटा correct answer आया हमारे पास में 14% इसे हम बनाएंगे question उमीद है कि आप लोगों को समझाई हो बात इस तरीके से हम problem बनाएंगे और final answer हमारा निकल कर आया 14% वीडियो को pause करिये और जल्दी से no down करिये then हम आगे की तरफ बढ़ते है अब आते हैं problem number 4 पर देखें ये आपको problem number 4 दे रखी है problem number 4 हाला कि मैं इसके जैसा question भी आपको करा चुका हूँ सिर्फ language को हलका सा बदल दिया गया है बाकि सब कुछ सेम है मैं ऐसा question आप लोगों को करा चुका हूँ सिर्फ language को हलका सा बदल दिया है बाकि सब कुछ सेम है क्या condition आपको दे रखी है जरा एक बार पढ़ लेते हैं ये physical quantity is given by ये physical quantity हमें given दी गई है x की power 1 है x की power 1 होनी चाहिए और heavy 1 ही आपको x के अंदर percentage error निकालनी है न x की power कितनी होनी चाहिए 1 और heavy 1 ही हमारे पास में the percentage error in measurement of mass, length and time mass की जो percentage error है वो है alpha length की जो percentage error है वो है beta और time की जो percentage error है हमारे पास में वो है gamma respectively the maximum percentage error in the quantity x is बिलकुल same question बिलकुल same question कोई अलग बात नहीं करनी है x आपको given दिया है ये x is equal to m to the power a l to the power b t to the power c जब हम इसकी percentage error बनाना start करेंगे तो सबसे पहले चेक करेंगे कि x की power 1 है या नहीं है फिर हम x को लिखेंगे delta x percentage is equal to a into delta m percentage plus b into delta l percentage plus c into delta t percentage ये हम लोगों ने लिखा बेटा delta m percentage कितना है हमारे पास में delta m percentage है हमारे पास में alpha so a alpha delta l percentage कितना है beta delta t percentage कितना है gamma तो finally जो हमारे पास में answer निकल कर आया ने विटा वो ये निकल कर आया अपने चारो option से आप match कर लीजिये देखे कौन सा option आपका correct बैठेगा बात खतम इस तरीके से हम problem solve करेंगे तो अब मुझे उम्मीद हो गई है कि आप लोगों को एक थोड़ा सा idea लग गया है कि questions को किस तरीके से solve करना है मैं इस DPP से बहुत सारी problem आप लोगों को solve करने के लिए दूँगा यानि आप लोगों को as a homework दूँगा आप लोगों ने try करीगा problem को और doubt class में अपने doubts को आप clear करीगा 11th class के बच्चे doubt हम लोगों से कम पूछ रहे हैं मतलब मैं कितनी बार आप लोगों से कहूँ और कौन सी language में मैं आप लोगों को से कहरे हूँ कि कहीं भी कोई भी doubt आप लोगों को आ रहा है आप तुरंट मेरे पास में WhatsApp करो मेरे पास में call करो या जब Office से आपके पास में call आती है कोई भी problem आपकी ऐसी नहीं होनी चाहिए कि जिसे आप hold करके चल रहे हो कि चलो भी बाद में पूछ लेंगे ये कर लेंगे वो कर लेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए छोटे से छोटे doubt को बड़े से बड़े doubt को अपने साथ साथ clear करके चलो science पढ़ने का यही एक मात्र मूल मंत्र है कि चीजों को साथ साथ लेकर चलो और अपने doubts को clear करके चलो कोई भी चीज आपको अपना backlog करके नहीं रखनी है कि बाद में हम लोग पूछ लेंगे हम फिर clear कर लेंगे exam अभी हमारे नहीं है यह बिलकुल नहीं करके चलना है अपनी चीजे तभी के तभी clear करके चलो बिटा चलिए problem number 5 problem number 5 देखे बिटा क्या है हमारे पास में अब तो बहुत easy easy problem है मैं already करा चुका हूँ इस तरीकी की problem आप लोगों को तो मुझे लगता नहीं कि कोई परेशानी आएगी आप लोगों को problem यह है if the length of rod is a यानि a वाली जो rod है उसके लंबाई आपको दी गई है यह a वाली rod की लंबाई आपको दी गई है यह और b वाली rod की लंबाई आपको दी गई है यह आपको बताना है कि b minus a के इतना होगा b minus a अब याद करिए बटा मैंने minus करना आपको सिखाया था कि जब minus करना होता है तो हम कैसे minus करते हैं main value में से main value को minus करते हैं और error वाली value को हमेशा add करते हैं जब भी हमें addition करना है या subtraction करना है तो वो addition और subtraction सिर्फ और सिर्फ main value पर apply होता है सिर्फ और सिर्फ main value पर error वाली value हमेशा आपस में add होती है हमेशा आपस में add होती है तो आप ये समझे कि एक rod की लंबाई हमें दी गई है ये और दूसरी rod की लंबाई हमें दी गई है ये सो हमें बताना है then the rod B is longer than rod A rod B rod A से कितनी ज़्यादा है तो आप B में से A को माइनस करेंगे जब आप B में से A को माइनस करेंगे तो main value में से main value को माइनस करेंगे और error वाली value आपस में आपकी हो जाएंगी add चारो option में से आप देख लेंगे कौन सा option आपका correct बैठेगा वो ही आप लोगों का answer हो जाएगा बिटा बिलकुल ऐसे ही हमें बनानी है problem no.6 बिलकुल ऐसे ही हमें बनानी है problem no.6 length हमें दी गई है L हमें दिया गया है B हमें दिया गया है L प्लस B हमें बताना है अब याद करिए मैंने significant figure में आपको add करना सिखाया था बिटा मैंने significant figure में आपको add करना सिखाया था और मैंने वहाँ क्या आप लोगों को बताया था कि जब दो values को आप add करते हैं तो add करने के बाद जो resultant निकल कर आता है यानि जो final answer निकल कर आता है उसमें decimal के बाद में उतने places तक value होगी जितने कम number में होगी यानि आप ये समझेए यहाँ decimal के बाद three places तक value है यहाँ decimal के बाद सिर्फ एक place तक value है तो जब आप इन दोनों को add कर देंगे न तो final answer में सिर्फ decimal के बाद एक ही place तक value रहेगी बिटा सिर्फ एक place तक value रहेगी ये सभी चीजे already मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ दुबारा बताने का मतलब नहीं मनता है क्योंकि जब पढ़ा दिया है और बहुत अच्छे से पढ़ा दिया है तो फिर कोई problem होनी नहीं चाहिए आप लोगों को तो problem number 5 problem number 6 problem number 7 ये तीनों के तीनों question आप लोगों का homework है तीनों आप लोगों को अपने आप से solve करने हैं बिटा ठीक है? नोट कर लिजिए problem number 5 problem number 6 and problem number 7 अब आते हैं हम next problem number देखे student अब आता है हमारे पास में problem number 8 अभी problem number 8 को मैं hold करके चल रहा हूँ त्योंकि इसका concept मैंने आपको भी पढ़ाया नहीं है अभी एक छोटा सा concept हमारा बचा हुआ है vernier, caliper, screw, gaze, sparometer और least count ये छोटा सा concept हमारा बचा हुआ है जब ये concept मैं आपको पढ़ा दूँगा तब मैं इस तरीकी का सवाल आप लोगों को कराऊंगा बचा ये सवाल भी काफी important है हमारे लिए तो question number 8 अभी आपको नहीं करना है मैं खुद से इसकी practice कराऊंगा आप लोगों को question number 9 में आते हैं बिलकुल अभी मैंने आपको question number 9 जैसा एक सवाल उपर कराया ये भी आप लोगों का homework है आप लोगों को अपने आप से solve करना है देख लीजे बिटा question number 9 जैसा सवाल बिलकुल अभी मैंने आपको solve कराया है तो question number 9 आप लोग बड़े प्यार से अपने आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, और करने के बाद में सही option देखेगा कौन सा आएगा, यह आप लोगों को अपने आप से करना है, अब आते हैं हम problem number 8 में, problem number 10 में, यह question बहुत बढ़िया है, problem number 8, problem number 10, sorry, यह question बहुत बढ़िया है, देखो problem क्या है, बिलकुल दियान से जड़ा देखेगा, problem number 10 हमारे पास में यह है, the period of oscillation of a simple pendulum is given by this, where L is about, लंबाई आपको दे रखी है, 100 cm, and is known to have 1 mm accuracy, 1 mm accuracy, 1 mm accuracy का मतलब है कि यह डेल्टा L की value है, और यह लंबाई हमें given दे रखी है, यह हमारे पास में L की value है, यह लंबाई हमें given दे रखी है, यह हमारे पास में length की value है, और यह हमें दे रखी है, लंबाई की accuracy, तो यह लंबाई की accuracy का मतलब है, length के अंदर error, यह है हमारे पास में delta L की value, आपको बताना है कि gravity के अंदर percentage error कितनी होगी तो I think question बहुत आसान है बहुत मुश्किल नहीं है सबसे पहले आप ये देखो कि आपसे पूछा क्या गया है आपसे पूछा गया है percentage error in gravity यानि आपको पहले एक काम करना पड़ेगा कि जो formula आपको given दिया गया है न बिटा उस formula से gravity को बिलकुल एक तरफ आपको रखना पड़ेगा अलग और बाकि सारी values को आपको रखना पड़ेगा दूसरी तरफ तब ही आप gravity के अंदर percentage error निकाल पाएंगे तो हमारे पास में formula है ये हमें gravity को बिलकुल एक तरफ ले जाना पड़ेगा जब हम gravity को बिलकुल एक तरफ लेकर गए तो ये बन गया हमारे पास में 4 pi L upon T square ध्यान से देख लीजे बिटा आप लोग क्योंकि rule के मताबिक जिसके अंदर आपको percentage error निकालनी है वो अकेला बिलकुल एक तरफ होना चाहिए वो अकेला बिलकुल एक तरफ होना चाहिए बिलकुल एक तरफ होना चाहिए दूसरों से उसका कोई मतलब नहीं होना चाहिए हमें gravity में percentage error निकालनी है तो हमने both side का square करके gravity को इधर लेकर गए अब आप देखो कि g की power है कितनी g की power है 1 तो मैं g को लिख सकता हूँ delta g percentage is equal to 4 क्या है? constant pi क्या है? constant जब error हम लिखते हैं तो constant का कोई काम होता ही नहीं है यहाँ है l की power 1 तो यह लिखा जाएगा delta l percentage और यहाँ है t की power 2 यह लिखा जाएगा 2 into delta t percentage देखो बेटा धिहान से gravity के अंदर percentage error मैंने यहाँ पर लिख दी delta l percentage plus 2 into delta t percentage अब समय आ गया है delta l percentage निकालने का delta l percentage कैसे निकलेगी आप यह देखो कैसे निकालते हैं हम लोग delta l percentage error को रखते हैं उपर main value को रखते हैं नीचे और 100 से करते हैं multiply अब आप देखो 1 mm की accuracy है length में यानि यह length की error है 1 mm इसे रखा हमने उपर 1 mm 1 mm को हमने रखा उपर ठीक है पूरी length कितनी है पूरी length है 100 cm इसे रखा नीचे और 100 से कर दिया multiply यह हमने length की percentage error निकाली error को रखा उपर main value को रखा नीचे और 100 से कर दिया multiply लेकिन एक समस्या है समस्या यह है कि यह mm में है और यह cm में है इन दोनों की unit होनी चाहिए same आप mm से cm को थोड़ी divide कर दोगे हम length की percentage error निकाल रहे हैं error वाली value को रखा उपर main value को रखा नीचे multiply by 100 तो cm को जब हम meter में convert करेंगे तो 1 cm में होते हैं 10 mm 1 cm में 10 mm होते हैं divide किया answer आ गया हमारे पास में 1% this is the percentage error in length ये हमारी length की percentage error है बिटा ये हमारी length की percentage error है आप दिहान नखेगा कैसे हमने find out की है अब gravity के अंदर अगर percentage error निकालनी है तो length की percentage error तो चाहिए ही चाहिए time की percentage error भी चाहिए अब time की percentage error कैसे निकलेगी आप देखो जरा time की percentage error कैसे निकलेगी आप ज़रा देखे किस तरीके से हम time की percentage error निकालेंगे अरे भाईया मैंने गलत लिख दिया यहाँ पर यह 0.1% आएगा बेटा 0.1% sorry मैंने गलती से लिख दिया यह 0.1% आएगा अब time की percentage error निकालते है time की percentage error देखो 100 oscillation में इतनी error है 0.1 second की error है 100 oscillation में बिल्कुल दियाद से देखे का पेटा 100 oscillation में 100 बार चक्कर लगाने में 100 बार ऐसे चक्कर लगाने में इतनी error आती है और एक चक्कर का time है 2 second एक oscillation का जो time है वो 2 second है और 100 oscillation में आती है इतनी error अब मुझे एक बात बताओ अगर 100 oscillation में 0.1 second की error है और एक oscillation को complete करने में एक round को complete करने में 2 second लगते हैं तो 100 round पूरे करने में कितना time लगेगा? 100 round पूरे करने में 200 second का time लगेगा 100 round को पूरा करने में जो time हमारे पास में लगेगा वो 200 का time लगेगा बिटा हमने error को रख दिया ओपर 0.1 एक oscillation में लगते हैं 2 second number of oscillation है हमारे पास में 100 total time को हमने रख दिया नीचे और percentage निकालने के लिए हमने 100 से multiply किया अब आप देखो क्या value निकल कर आएगी हमारे पास में हमारे पास में निकल कर आएगा 10 upon 200 ये निकल कर आया हमारे पास में 1 upon 20 ये हमारे पास में निकल कर आया बिटा 1 upon 20 और delta T percentage 1 upon 20 की value हो गई हमारे पास में 0.05% 0.05% यहां उठा कर put कर देते हैं length की error है 1% इसकी error है 0.05 so correct answer is 0.2% यह third option हमारा correct होगा बिटा यहां जो option correct होगा यह third option हमारा correct होगा तो first of all हमें formula दिया गया था हमने सबसे पहले gravity की percentage error को निकाल दिया वहां से अब हमने formula को set कर दिया और formula को set करने के बाद हमने देखा कि हमें जरुत पड़ेगी length के अंदर percentage error की और time के अंदर percentage error की अब length के अंदर percentage error कैसे निकाली जाएगी length वाली error को हमने रखा उपर total length को रखा नीचे multiply by 100 लेकिन ध्यान रखना unit same कर ले ना इनकी ये निकल गई हमारे पास में दोनों की value को उठा कर यहां पूट किया ये बन गया हमारा answer correct answer is 0.2% उमीद करते हैं कि बात समझाई हो आप लोगों को okay question जल्दी से note कर लीजिए answer note कर लीजिए बड़ा अच्छा question है आगे भी इस तरीकी की question आएगे और आपके concept क्लियर हो जाएंगे बिटा देखो अब जैसे हमें ये दिया गया है question number 11 आप देखो क्या दिया गया है problem number 11 को आप जरा समझेगा क्या दिया गया है problem number 11 है बिटा हमारे पास में the mean time period of simple pendulum is two seconds mean time period का मतलब ये है कि main value जो main value है वो आपको दे रखी है two point zero zero second समझ रहे हो आप लोग ये main value आपको दे रखी है अच्छा उसके बाद का and mean absolute error in the time is mean absolute error का मतलब होता है delta t वो आपको दे रखा है 0.05 तो हम इसे error के term में कैसे लिख सकते हैं भाई हमें main value भी दे रखी है हमें error वाली value भी दे रखी है तो हम इसे error के term में लिख कैसे सकते हैं जरा ये देखना है ये हो गई हमारे पास में main value और ये हो गई हमारे पास में error वाली value तो बेटा ऐसे लिखा जाता है t plus minus delta t बताओ लिखा जाता है या नहीं लिखा जाता है अब t की value क्या है हमारे पास में t की value है हमारे पास में 2.0 plus minus 0.05 second लो बिटा ऐसे हम इस question को लिखने वाले हैं यार बहुत ही आसान question है मैं फिर कह रहा हूँ कि अगर आपके concept clear है ना तो subject आपको बहुत easy लगने वाला है अगर आपके concept clear है और अगर आपके concept clear नहीं है तो चीजे आप लोगों के लिए मुश्किल होती जाएंगी बेटा बहुत मुश्किल होती जाएंगी तो इसलिए हर question के साथ अपने concept को clear करके आप लोग जरूर चलें main value हमें दी गई है error वाली value हमें दी गई है main value कितनी है 2 second error वाली value कितनी है 0.05 हमने कुछ इस तरीके से इसे express कर दिया for example माल लीजिए आपको percentage error निकालनी है कैसे निकालोगे percentage error error वाली value को रखोगे उपर 0.05 main value को रखोगे नीचे multiply आप करोगे 100 से तो जैसे ही आप solve करोगे answer निकल कर आएगा 2.5% this is the error in time ये हमारा time के अंदर error निकल जाएगा बल्लब error के term में हम इसे express ऐसे कर सकते हैं और अगर percentage error निकालनी है तो ऐसे हम लोग निकाल सकते हैं ठीक है सो मीध है पिटा आप लोगोंने कर लिया होगा कोई परेशानी आप लोगों को नहीं होगी इस तरीकी का सवाल हम आपको पहले भी बता चुके है करिए जल्दी से note down फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अच्छा problem number 12 मैं इस तरीकी का सवाल आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ previous class में तो मैं चाहूंगा कि इस question को आप खुद से solve करें problem number 12 जैसा question मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ previous class में तो मैं चाहूंगा कि इस question को आप खुद से ही एक बार solve करें मिटा आपको radius के अंदर percentage error दे रखी है 1% volume के अंदर आपको बतानी है कितनी percentage error होगी तो spare का volume देख लीजेगा कितना होता है 4 by 3 pi r cube वहाँ से आप volume के अंदर percentage error निकाल देंगे ठीक है अब आते हैं हम next question पर देखे problem number 13 बेटा क्या है problem number 13 ज़रा समझेगा problem थोड़ी बड़ी है question थोड़ा बड़ा है हमें बहुत अच्छे तरीगे से इस problem को solve करना पड़ेगा और इसमें कुछ concept ऐसे भी use हो रहे हैं जो अभी आप लोगोंने पढ़े नहीं है इस question में कुछ ऐसे भी concept use हो रहे हैं जो अभी आप लोगोंने नहीं पढ़े हैं कुछ ऐसे formula use हो रहे हैं जो आप लोगोंने अभी नहीं पढ़े हैं चिंता की कोई बात नहीं है आप आराम से सभी चीजों को देखेगा हमें कहा गया है एक बॉड़ी का जो वेट है एर में इतना है वेट इन एर हम लिख देते हैं डबलू वन वेट इन एर ठीक है और बेटा यह है वेट इन वाटर उसी बॉड़ी का वेट वाटर में इतना है यानि सबसे पहले बॉड़ी को न हमने एर में रखा जब हमने बॉड़ी को एर में रखा तो उस बॉड़ी का वेट था इतना जब उसी body को हमने उठा कर water के अंदर immersed करा दिया पानी के अंदर डोबो दिया water के अंदर हमने डाल दिया तब उसका weight था हमारे पास में इतना मिटा ठेक है then the relative density along with the maximum permissible percentage error is हमें बताना है कि relative density के अंदर error कितनी होगी अब दो ही data है हमारे पास में ये है हमारे पास में weight in air और ये है हमारे पास में weight in water हमें बताना है कि relative density कितनी होगी relative density कितनी होने वाली है हम लोगों को ये बताना है बेटा तो सबसे पहले मैं आपके सामने लिखता हूँ बेटा formula और formula है हमारे पास में ये ठीक है ये हमारे पास में formula है सबसे पहले मैंने आपके सामने लिखा formula मैं फिर कहूंगा कि यार formula पर जादा धियान आप दे भी नहीं क्योंकि formula आप आगे चल कर पढ़ेंगे ठीक है ये हमारा relative density निकालने का तरीका है w2 का मतलब है weight in water w1 का मतलब है weight in air और x का मतलब है relative density मुझे यहाँ चेना x निकालना है बिटा x तो सबसे पहले आप कुछ भी करके x को निकालो x को एक तरफ आप ले कर जाओ और देखो x को आप कैसे calculate करोगे यहाँ से x की value हमारी निकल कर आएगी x is equal to w1 upon w2 minus w1 यह value निकल कर आएगी बिटा हमारे पास में आप देख ली थी एक बार धियान से x की जो value हमारे पास में यहाँ से निकल कर आएगी वो value हमारी निकल कर आएगी बड़ चेक कर लेते हैं ज़रा कुछ उल्टा तो नहीं हम लोगों ने लिख दिया w2 upon w1 1 upon x is equal to 1 minus w1 minus k w2 upon w1 लोग बिटा यह आएगी हमारी x की value जब यहाँ से हम solve करेंगे न तो x की value आएगी w1 upon w1 minus w2 यह आएगी x की value हमें x निकालना है x हमारा आगया इतना यहाँ पार चीक है अब देखो हम कैसे solve करेंगे यह नीचे की तरफ denominator में आपको दिख रहा है w1 minus w2 अब मुझे w1 minus w2 नहीं लिखना है मैंने w1 minus w2 को देखो क्या दिखा बिल्कुल दिहान से आप देखेगा मैंने w1 minus w2 को लिख दिया y क्या लिख दिया है y w1 की value मेरे पास में है यह रही y मैंने किसे लिखा w1 minus w2 तो पेटा y की तो value हमारे पास में आएगी w1 में से w2 को minus करके y आएगा तो 5 में से minus करेंगे 4 को यह आएगा 1 plus minus error वाली value error वाली value में add हो जाएगी यह निकलेगी हमारी y की value यह w1 है यह y है और वो है हमारे पास में w2 हमें x के अंदर percentage error चाहिए निकल गई percentage error कोई दिक्कत नहीं है कैसे x को हम लिख देंगे delta x percentage w1 को हम लिखेंगे delta w1 percentage और y को हम लिख देंगे delta y percentage मैंने w1 minus w2 को y लिख दिया यहाँ पर थोड़ा सा आसान बनाने के लिए यह condition मेरे पास में आ गई बिटा formula पर आपको ध्यान देना है अच्छे से अपने को ही थोड़ा सा margin बनाकर formula लिख लीजेगा कि आगे से मैं इस formula का use करूँगा बाकि यह है कि formula आगे के syllabus में आएगा आपके सामने अब देखो w1 का percentage कैसे निकलेगा w1 का percentage निकलेगा कैसे 0.05 को रखेंगे उपर 5 को रखेंगे नीचे और multiply करेंगे 100 से y का percentage कैसे निकलेगा 0.1 को रखेंगे उपर 1 को रखेंगे नीचे और multiply करेंगे 100 से तो हमारे पास में x का percentage यहां से निकल कर आएगा बेटा 11%, 11% यानि relative density का जो percentage निकल कर आएगा वो 11% निकल कर आएगा अब बताईए 4 option में से 11% किसका answer है 4 option में से 11% इसका answer है तो a option हो जाएगा हमारे पास में correct a option हमारा correct होगा बस आपको यह याद रखना है w2 weight in liquid w1 1-x और यहां से जो x की value हमारी i है वो i है बेटा यह इस w1-w2 को correct करने के लिए मैंने अपनी तरफ से violet किया और उसके बाद further मैंने problem को solve किया ठीक है अच्छे से question की practice करिएगा note करिए जल्दी से फिर हम लोग आगे बात करते हैं देखो बिटा next question है हमारे पास में यह ऐसा question भी हम पहले पढ़ चुके हैं already इस तरीकी का सवाल मैं आपको करा चुका हूँ यह आपके पास में resistance है यह voltage है और यह current है कैसे करेंगे आप problem को solve r को आप लिख देंगे delta r percentage is equal to v को आप लिखेंगे delta v percentage और i को आप लिखेंगे delta i percentage ठीक है r की power 1 थी ना resistance के अंदर percentage error निकाल ली थी तो यह हमने लिख दिया अब delta v percentage कैसे निकलेगा delta v percentage आपका निकलेगा बिटा error वाली value उपर main value नीचे multiply by 100 current का percentage कैसे निकलेगा आपके पास में 0.2 divided by 10 multiply by 100 यहां से जो दोनों की percentage value आएगी वो यहां put करेंगे answer बन जाएगा हमारे पास में ऐसे हम question बनाने वाले हैं तो इस question को भी completely आप खुद से solve करें क्योंकि हम पहले भी इस question को करा चुके हैं ओके अब आते हैं हम बिटा question number 15 पर question number 15 भी अभी आपको नहीं करना है एक question मैंने पहले आपका रुकवाया था एक question मैं आपका 15 रुकवा रहा हूं क्योंकि इस condition में use हो रहा है vernier caliper और आपको अभी नहीं पता है कि vernier caliper होता क्या है जो हमारी कल की class होगी यानि जो हमारी next class होगी उसमें हम vernier caliper के बारे में ही जानने वाले हैं तो आपको अच्छे तरीके से सभी चीज़े समझ में आएंगी जब vernier caliper, screw gaze या sparometer मैं आपको पढ़ा दूँआ ठीके तो question number 15 अभी आपको नहीं करना है अभी आप इसे hold करके रखेगा next question पर हम लोग आते है question number 16 हम देखते है ये question भी already मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ बहुत सारे question तो ऐसे है यार मैं already आप लोगों को करा चुका हूँ heat का formula है आपके पास में i square r t जब आप इसे लिखोगे तो h को आप क्या लिखोगे delta h percentage 2 into delta i percentage plus delta r percentage plus delta t percentage ये हमने heat के formula को लिख दिया अब current की percentage error है 3% resistance की percentage error है 4% और time की percentage error है 6% यहाँ put करेंगे solve करेंगे option match कराएंगे answer हो जाएगा बिटा ठीक है इस तरीके से हम question मनाएंगे तो अभी तक यहाँ तक 16 question जो हमने आपको बताये हैं बिटा 16 सवालों में सिर्फ 2 सवाल ऐसे हैं आपको नहीं करने है बाकी के 14 problem आपको खुद से solve करनी है अभी तक जो question मैंने आप लोगों को कराएं है जो 16 problems मैंने आपको कराएं है यह अलग-अलग type की problem है अलग-अलग concepts की problem है जो NEET, JEE और आपके school exam में frequently पूछी जाती हैं बिटा तो इनमें सिर्फ 2 questions ऐसे हैं जो अभी हमने hold पर रखे हैं बागी सब हमने आपको बताये हैं आप सारे questions को try करें अच्छे से बिल्कुल ठीक है? अब आते हैं बिटा हम लोग आगे कुछ questions मैं आप लोगों को दे रहा हूँ जो आप लोगों को खुझ से एक बार try करने है problem number 17 problem number 18 problem number 19 and problem number 20 आप लोग इसे note कर लीजे इन चार problems को ये चार problems भी आपको solve करनी हैं बिटा problem number 17, 18, 19, 20 कर ये जल्दी से solve चारो questions को लिख लीजी ये चारो questions आपका homework है देखते हैं कि कितने बच्चे इन चार problem को solve कर पाते हैं problem number 17, problem number 18, problem number 19, problem number 20 17, 18, 19, 20 तो total question हो गए हैं आप लोगों के 20, 20 सवाल आप लोगों के हो गए हैं आप इन 20 की 20 problem को solve करें कल की class में हम पढ़ेंगे अपना नया topic, vernier caliper, screw gaze, sparometer, and least count फिर जो हमारे कुछ बचे कुछे सवाल है, कुछ छोटे मोटे problems हमारी जो बची हुई हैं उन्हें हम लोग discuss करेंगे बिटा चलिए, मिलते हैं आप लोगों से next class में